ओम साइराम आज दुपहर के संदेश में बाबा कह रहे हैं अपने सभी भक्तों से मेरे बच्चे मैं तेरे समय को बदल रहा हूँ तेरे चिंता करने से और ना करने से समय नहीं बदलेगा क्योंकि नियती ने जो लिख रखा है वो तो तुझे भोगना पड़ेगा अगर उनस कर्मों के फल भोगने से बचा सकता हूँ क्योंकि मैं जो चिलम का प्रियोग करता हूँ उस चिलम मैं अपने भक्तों के बुरे कर्मों के फल को और उसके कर्मों को ही उसमें हर समय फोगता रहता हूँ चिलम के द्वारा ही मैं उन्हें अपने अंदर समाहित कर लेता हूँ और अपने भग्व्तों में सुक्सान्ति प्रदान करता हूँ मेरे बच्चे, अगर तुम चाहते हो सुक्सान्ति, तो तुम्हें मुझे पर अटूट विश्वास तो बनाना ही पड़ेगा, क्योंकि मन हमारा कभी इस्तिर नहीं हो सकता, नहीं हमारा कभी मस्तिक इक्स्तिर हो सकता है इन दोनों की बातों में ना आकर अपने आपको सम्हालना होगा तुम्हें और मुझे पर दृड़ बिश्वास तुम्हें बनाना ही होगा क्योंकि जब तुम दुरण बिस्वास मुझे बना लोगे तो स्वेम ही तुमारी जीवन में निखार आता जाएगा जहां तुम्हें बिस्वास नहीं होगा वहां कुछ नहीं होगा और उससे भी पहले तुम्हें अपने आप पर बिस्वास बनाना होगा जब खुद पर तुमारा बिस्वास बन जाएगा तो मैं तो स्वेम ही तुमारी मदद करने आ जाओंगा क्योंकि जहां बिस्वास होता है वहीं तो मेरा बास होता है जहां बिस्वास ही नहीं है वहां मैं कैसे जाओंगा वहां मेरा बास नहीं है